So my dear student, welcome once again. कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ सभी फिट होंगे। प्यारे बच्चों, प्रीवियस वीडियो में हमने एक्सरसाइज जो आपका चल रहा है 4.1, इसके Questions number 9 तक आपको एकदम डिटेल में समझाए थे। इस वाले वीडियो में हम लोग Questions number 10 और उससे आगे जितने भी क्वेश्चन हैं इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही मैं जितने भी एक्सरसाइज करा रहा हूँ ना, इनके नोट्स बना रहा हूँ ताकि आपको आसानी से वो चीज़ मतलब कि हेल्पफुल हो सके। वीडियो देखने के बाद अगर आप नोट्स से कॉपीज़ करोगे तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। तो नोट्स का लिंक भी आपको टेलीग्राम का जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे दिया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमारे पास सिंप्लीफाई करना है। ध्यान से देखो, वन बाई टू ए है, माइनस में थ्री बी है। यहाँ थ्री बी और प्लस में वन बाई टू ए कर दिया है, बस आगे पीछे कर दिया है आपको कंफ्यूज करने के लिए। आप वन बाई टू को इधर ले आओ, थ्री बी को इधर ले जाओ, क्योंकि प्लस में है तो आगे पीछे किया जा सकता है। माइनस वाले को तो आगे पीछे नहीं भी करेंगे, लेकिन प्लस वाले को आगे पीछे हम लोग कर सकते हैं। तो हमारे पास ये ए माइनस बी और ए प्लस बी वाला फॉर्मूला लग जाएगा। बस उस फॉर्मूला को अप्लाई करना है और हमारा सारा का सारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। इस वाले एक्सरसाइज में जितने भी क्वेश्चन दिए हुए हैं ना, वो आपके फर्स्ट जो आपने क्लास सेवन एट में जो फॉर्मूला पढ़े हुए हैं उन्हीं फॉर्मूला से रिलेटेड है। आगे जो नए फॉर्मूलाज हैं वो आपको आगे काम आएंगे। तो चलिए इसे सॉल्व करते हैं। तो देखो ये हमारा क्वेश्चन है। मैंने यहाँ पर क्या किया है कि बस आपके जो क्वेश्चन में इसको आगे पीछे दिया हुआ था उसको मैंने ए वाले को पहले लिख लिया और बी वाले को बाद में लिख लिया है। इससे फ़ायदा क्या होगा कि मेरा ए माइनस बी और ए प्लस बी वाला फॉर्मूला लग जाएगा। फॉर्मूला मैंने आपको पिछले वाले वीडियो में सिखाया था कि कभी भी अगर ए माइनस बी और ए प्लस बी के टर्म पे अगर हमारे पास इक्वेशन हो तो वो A square minus B square हो जाता है। तो ए के बदले में हमारे पास क्या है, वन बाई टू ए है, तो वहाँ पर हम लोग वन बाई टू ए का स्क्वायर कर देंगे। माइनस में बी के बदले में हमारे पास क्या है, थ्री बी है, तो थ्री बी का स्क्वायर कर देंगे। ठीक है, इसको ऐसे आप बड़े बड़े वाले ब्रैकेट में क्लोज रखो और इस साइड में जो है उसको भी रहने दो। वन बाई फोर ए का स्क्वायर प्लस में नाइन बी का स्क्वायर, इसको एज इट इज़ रहने देंगे। अगर इसको मैं सॉल्व करता हूँ तो यहाँ पर देखो वन का स्क्वायर तो वन ही हो जाएगा, नीचे में टू का स्क्वायर हमारे पास फोर हो जाएगा और ये ए का भी स्क्वायर हो जाएगा। उसके बाद इधर हमारे पास माइनस में थ्री का स्क्वायर नाइन हो जाएगा और बी का भी स्क्वायर हो जाएगा। इधर हमारे पास वन बाई फोर ए का स्क्वायर पहले से है और प्लस में नाइन बी का स्क्वायर है। तो हमने यहाँ पर फॉर्मूला लगाया और फिर से यहाँ पर फॉर्मूला अप्लाई हो रहा है। यहाँ भी देखो one by four A square है, यहाँ भी one by four A square है, तो ये मेरा ए हो गया, यहाँ भी ए है, यहाँ पर भी बी है, यहाँ भी बी है, यानी ए माइनस बी और ए प्लस बी जो है हमारे पास फिर से आ गया। तो दोबारा से हम लोग ये फॉर्मूला लगाएंगे, तो दोबारा फॉर्मूला लगाएंगे तो फिर से वही हो जाएगा हमारे पास ए का स्क्वायर, तो वन बाई फोर ए का स्क्वायर जो है ना, इस कंप्लीट का स्क्वायर करेंगे। ध्यान रखना कि ये जो पूरा टर्म है ये मेरा ए है और इसी का हमको स्क्वायर करना है। उस तरीके से ये जो पूरा टर्म है ये बी है, तो जो नाइन बी का स्क्वायर है इस कंप्लीट का स्क्वायर कर दो, तो A square minus B square फिर से हो गया। अब इसको सॉल्व करो तो आपका आंसर रेडी है। वन का स्क्वायर वन, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन और ए के पावर में टू है और यहाँ भी टू है, तो टू टू जा फोर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर नाइन का स्क्वायर हमारे पास एटी वन हो जाएगा और बी के पावर में टू और टू है तो बी के पावर में फोर हो जाएगा, और यही आपका फाइनल आंसर है इस वाले क्वेश्चन के लिए।
ये इसी का सेकेंड पार्ट है जहाँ पर हमें m प्लस एन बाई में सेवन के पावर में थ्री दिया हुआ है और m minus n by seven दिया हुआ है। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, अगर पावर में थ्री है, जैसे कि मान लो मेरे पास टू के पावर में थ्री रहता तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ ना, टू के पावर में टू मल्टीप्लाई टू के पावर में वन, क्योंकि फिर टू और वन मिल करके तो थ्री ही बना लेंगे। तो हम लोग यहाँ पर भी वही काम करेंगे। क्यों करेंगे, क्योंकि इधर हमारे पास m minus n by seven है, यानी a माइनस बी इधर है, हमको a प्लस बी निकालना है, तो यहाँ से a प्लस बी निकाल लो। आप क्या करो, इसको m प्लस में एन बाई सेवन का स्क्वायर कर दो, पावर में टू कर दो और एक बार इधर से अलग कर दो, यानी कि m प्लस में एन बाई सेवन को अलग कर दो। तो ये टू और इसका जो वन है मिल करके आपस में थ्री बना लेंगे, लेकिन हमको तो अभी अलग करना है, बनाना नहीं है। उसके बाद अब इस साइड हमारे पास क्या है भैया, तो m minus n divide by seven इधर पे है हमारे पास। तो देखो इसको तो एज इट इज़ रहने दो, इसको सॉल्व करने की जरूरत है नहीं आपको। एन बाई में सेवन का स्क्वायर, इसको ऐसे ही रहने दो। इधर हमारे पास ए प्लस बी और ए माइनस बी फिर से बन गया है, तो फिर से हमारा ए का स्क्वायर हो जाएगा। तो मैं डायरेक्ट सॉल्व कर देता हूँ, ए का स्क्वायर यानी कि एम का स्क्वायर और फिर माइनस में बी का स्क्वायर यानी कि एन स्क्वायर हो जाएगा और नीचे में सेवन का भी स्क्वायर हो जाएगा जो कि फोर्टी नाइन होता है। तो ये इसका आंसर होगा। इस तरीके से आपको इसमें टेन सॉल्व करना था। आई होप क्लियर हो गया होगा आपका डाउट। आगे बढ़ते हैं इलेवंथ के बाद चलते हैं। तो देखो जो आगे क्वेश्चन है ना, इस टाइप से क्वेश्चन हमने फोर फाइव सिक्स वाले क्वेश्चन सॉल्व किया हुआ है, बस वहाँ पर उल्टा कर दिया है। पहले हमको x माइनस में वन बाई एक्स का वैल्यू दिया रहता था, इस बार अपने को एक्स स्क्वायर और वन बाई एक्स स्क्वायर का वैल्यू दिया हुआ है, हमको इसका वैल्यू निकालना है। पहले इसका वैल्यू दिया रहता था, इसका निकालना रहता था। तो हम की जो मेथड हम वहाँ पर यूज़ करते थे वैसी मेथड से बनेगा, बस थोड़ा सा आपको कॉन्सेप्ट ध्यान में रखना है। आइए समझाता हूँ कैसे। तो देखो हमको इसका वैल्यू दिया हुआ है x minus one by x का निकालना है, तो जिसका भी वैल्यू निकालना है ना, देखो इसका कई बार टीचर लोग डायरेक्ट एक फॉर्मूला बना करके दे देते हैं कि बच्चे ये फॉर्मूला रट लो और यह आपका काम हो जाएगा, लेकिन मैं यहाँ पर आपको फॉर्मूला नहीं रटाऊंगा, मैं आपको इसका कॉन्सेप्ट समझाऊंगा। हमको जिसका भी वैल्यू निकालना है आप क्या करो, उसको सॉल्व करो। हमारे पास एक्स माइनस में वन बाई एक्स है ना, आपको लेकिन इसका तो कुछ वैल्यू होता नहीं है, तो इसका आपको स्क्वायर कर देना है। जब आप इसका स्क्वायर करोगे तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, हमारे पास हो जाएगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर फॉर्मूला क्या होता है, ए का स्क्वायर प्लस में बी का स्क्वायर और फिर माइनस में टू ए बी, तो minus two multiply x multiply one by x, इस तरीके से हो जाएगा। तो यहाँ पर से एक्स और एक्स को मैं कैंसिल कर देता हूँ, तो हमारे पास हो जाएगा एक्स माइनस में वन बाई एक्स का होल स्क्वायर इक्वल टू, अब देखो ये जो हमारे पास वैल्यू है एक्स स्क्वायर प्लस, अभी चलो एकदम एक एक स्टेप समझाता हूँ आपको डिटेल में। एक्स स्क्वायर प्लस में वन बाई एक्स स्क्वायर, इसको आप लोग थोड़ा सा ऐसे ब्रैकेट में क्लोज कर दो। क्यों क्लोज कर रहा हूँ मैं बताऊँगा आपको। यहाँ पर टू वन जा टू हो जाएगा, क्योंकि एक्स स्क्वायर प्लस में वन बाई एक्स स्क्वायर का हमको वैल्यू दिया हुआ है, इसीलिए मैं इसको ब्रैकेट में अलग से करके शो कर रहा हूँ कि यहाँ पर मैं अब इसका वैल्यू पुट करने वाला हूँ जो कि सिक्सटी सिक्स है। तो मेरे पास एक्स माइनस में वन बाई एक्स का होल स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा, इधर इसके बदले में हम लोग सिक्सटी सिक्स लिखेंगे, माइनस में टू कर देंगे, तो ये हो जाएगा हमारे पास एक्स माइनस में वन बाई एक्स का होल स्क्वायर इक्वल टू हो गया हमारे पास सिक्सटी फोर। हमको तो वैल्यू चाहिए था x minus one by x का, स्क्वायर का तो वैल्यू चाहिए नहीं था, तो हम स्क्वायर को ट्रांसफर कर देंगे, तो x minus one by x equal to हो जाएगा रूट के अंदर 64, क्योंकि स्क्वायर कभी भी ट्रांसफर होता है तो वो हमारा रूट में ले आता है नंबर को, और रूट 64 किसका हमारा होल स्क्वायर है, तो रूट 64 8 का होता है, तो ये जब बाहर निकलेगा तो ये बन जाएगा मेरा प्लस माइनस एट। तो इस तरीके से आपका जो आंसर है निकल करके आ जाएगा। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा कि किस तरीके से क्वेश्चन नंबर 11 को सॉल्व करना है। आपको एकदम बेसिक कॉन्सेप्ट ध्यान रखना। कई बार टीचर लोग क्या करते हैं, डायरेक्ट इसको बना देते हैं ये वाला फॉर्मूला कि बच्चों अगर आपको x minus one by x value निकालना है तो ये वाला फॉर्मूला लिख लो और याद कर लो। लेकिन आपको फॉर्मूला नहीं बनाना है, आपको अपने से खुद से नहीं फॉर्मूला बनाना है, फॉर्मूला याद नहीं करना है, फॉर्मूला को खुद से बना करके उसको सॉल्व करना है। तो इलेवंथ वाला जैसे सॉल्व हुआ ऐसे ही हमारा ट्वेल्थ वाला भी सॉल्व होगा। तो ट्वेल्थ वाले में अलग बस यही है कि यहाँ पर पहले माइनस दिया होता है, इस बार प्लस दे दिया है, तो हमको प्लस वाला फॉर्मूला लगाना है। हम लोग लिखेंगे कि x प्लस में वन बाई एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है, इसका होल स्क्वायर कर दो तो इसका फॉर्मूला हो जाएगा a का स्क्वायर प्लस b का स्क्वायर, ठीक है, तो वन बाई एक्स का स्क्वायर और फिर हमारे पास प्लस में टू ए बी हो जाएगा, तो plus two into x into one by x हो गया। तो यहाँ से फिर से एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा हमारे पास, तो ये हो जाएगा हमारा एक्स प्लस में वन बाई एक्स का होल स्क्वायर इक्वल टू साइड में इसके बदले में मैं डायरेक्ट सेवेंटी नाइन लिख देता हूँ, प्लस में यहाँ पर टू वन जा टू हो जाएगा, तो एक्स प्लस में वन बाई एक्स का होल स्क्वायर इक्वल टू हो गया एटी वन, और इसको अगर स्क्वायर को हम लोग ट्रांसफर कर दें तो एक्स प्लस में one by x equal to हो जाएगा रूट के अंदर एटी वन, और रूट के अंदर एटी वन आ गया, यानी कि ये नाइन का होल स्क्वायर यानी नाइन का स्क्वायर होता है, तो प्लस माइनस नाइन जो होगा इसका आंसर हो गया क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ का। चलिए अब आगे जो सिंप्लीफाइड क्वेश्चन है उनको सॉल्व करते हैं। सो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, आइए सॉल्व करते हैं। सबसे पहले ध्यान दो, यहाँ x माइनस एक्स बाई में टू है, माइनस में टू बाई फाइव है, लेकिन इधर टू बाई फाइव है और माइनस में एक्स बाई टू है, तो हमको क्या करना पड़ेगा, इन दोनों में से किसी को भी आगे पीछे करना पड़ेगा। तो मैं पहले वाले को ही कर देता हूँ। यहाँ से मैं साइन को कॉमन ले लेता हूँ, माइनस की साइन को अगर मैं बाहर निकाल दूँ तो इस तरीके से ये मेरा जो टू बाई फाइव है ये प्लस में हो जाएगा और एक्स माइनस टू जो है वो माइनस में हो जाएगा, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि अगर ये प्लस में होगा तभी तो माइनस प्लस माइनस होगा और माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा। तो हमने माइनस की साइन को बाहर इसीलिए निकाला था ताकि ये इस फॉर्म में आ जाए, जो कि इधर भी है। इधर भी हमारे पास टू बाई फाइव माइनस में एक्स बाई टू है, माइनस में एक्स स्क्वायर प्लस में टू एक्स, इसको साइड में रखो अभी। तो यहाँ पर देखो a minus b, a minus b दोनों आपस में मल्टीप्लाई में है, तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, ए माइनस बी का whole square, two minus five sorry two by five minus में एक्स बाई टू का होल स्क्वायर हो गया, माइनस में एक्स स्क्वायर प्लस में टू एक्स इधर रहेगा। तो ये हमारा क्या बन जाएगा, ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लग जाएगा। यहाँ पर हम इसको ब्रैकेट के अंदर बनाते हैं, ए का स्क्वायर तो ये हो जाएगा टू बाई फाइव का स्क्वायर प्लस में बी का स्क्वायर तो ये हो जाएगा हमारे पास एक्स बाई में टू का स्क्वायर और माइनस में टू ए बी तो minus two multiply two by five और मल्टीप्लाई एक्स बाई में टू हो गया, माइनस टू ए बी। इधर हमारे पास बाहर में जो है एक्स स्क्वायर प्लस में टू एक्स, इसको एज इट इज़ रहने दो। तो ये हो जाएगा हमारे पास यहाँ से, अगर आप इसको ब्रैकेट खोलना भी चाहो तो यहाँ पर से हटा भी सकते हो ब्रैकेट को, चलो मैं हटा ही देता हूँ। ब्रैकेट हटाने से या फिर सॉल्व कर लेते हैं पहले। टू का स्क्वायर तो मेरा फोर हो जाएगा, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, प्लस की साइन के साथ यहाँ पर एक्स का स्क्वायर हो जाएगा और नीचे में हमारे पास टू टू जा फोर हो जाएगा। यहाँ मेरा न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का टू कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर टू का एक्स से मल्टीप्लाई होकर के टू एक्स डिवाइड बाई में फाइव आ गया।
बाहर में हमारे पास एक्स का स्क्वायर प्लस में टू एक्स है। अब क्या करो, आप टर्म्स को आगे पीछे करो। देखो यहाँ पर भी एक्स स्क्वायर है, यहाँ भी एक्स स्क्वायर है, तो ये सॉल्व हो जाएगा। यहाँ भी टू एक्स है, यहाँ भी टू एक्स है, तो ये सॉल्व हो जाएगा। तो इसको हम लोग ब्रैकेट हटा करके अगर सॉल्व करें तो माइनस और प्लस फिर से मेरा माइनस हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, माइनस और प्लस हमारे पास यहाँ पर फिर से माइनस हो जाएगा, जो कि हो जाएगा एक्स स्क्वायर डिवाइड में फोर। इस एक्स स्क्वायर को मैं यहाँ पर ले आता हूँ, ठीक है। उसके बाद माइनस का हमारे पास टू एक्स जो था तो माइनस और माइनस प्लस का टू एक्स वाला हो जाएगा ये, और फिर ये जो टू एक्स इधर प्लस में है उसको उतार देता हूँ। यानी कि मैंने यहाँ पर लाइक टर्म्स को इकट्ठा कर लिया है। और आप लोग इस तरीके से इक्वल की साइन लगाना बिल्कुल मत भूलिएगा, मैं कई बार भूल जाता हूँ, लेकिन आपको एग्जाम में नहीं भूलना है, नहीं तो नंबर कट हो जाएंगे। तो इसको हम लोग रहने देते हैं, ये तो हमारा सॉल्व होगा नहीं, इसको एज इट इज़ रहने दो। इधर हम लोग के पास, इसके पास वन है, तो शॉर्टकट तरीका क्या है, इसका इसे मल्टीप्लाई करो और ऊपर में ऐड कर दो, तो हमारे पास यहाँ पर हो जाएगा। आ, लेकिन एक सेकेंड ना, यहाँ पर हमारे पास एक्स स्क्वायर जो था वो माइनस में था और ये प्लस वाला भी माइनस हो गया है, तो ये हो जाएगा माइनस एक्स स्क्वायर और माइनस में फोर वन जा फोर एक्स स्क्वायर, हाँ ऐसे हो जाएगा। डिवाइड बाई में फोर जो है उसको एज इट इज़ उतार दो। इधर भी हमारे पास प्लस में टू एक्स जो है वो रहेगा, फाइव टू जा टेन हो जाएगा, तो फाइव टू जा टेन एक्स करके डिवाइड बाई में फाइव उतार दो। अब इसको आप लोग लिख लो, एक काम करो एक्स स्क्वायर वाले को पहले लिखो, देखो फोर एक्स स्क्वायर और माइनस में वन एक्स स्क्वायर दोनों ऐड हो जाएंगे क्योंकि माइनस माइनस प्लस होता है, लेकिन साइन माइनस की लग जाएगी, तो minus five x square divide by में फोर हो जाएगा। फिर एक्स वाले को लिख लो टेन और two twelve x divide by में फाइव और लास्ट में नंबर को लिख दो, यानी कि फोर बाई में ट्वेंटी फाइव। तो इस तरीके से आपका फाइनल आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर आप लोग चाहो तो एक बार इसको सॉल्व करके और फिर अगले स्टेप में ये इकट्ठे इसको मतलब कि लाइन से लिख सकते हो। मैंने यहाँ पर डायरेक्ट लिख दिया, यानी कि इसको सॉल्व भी करते गया और अरेंज भी करता गया, आप भी ऐसे कर सकते हो। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन का फर्स्ट पार्ट सॉल्व हो गया। सो ये हमारा सेकंड पार्ट का क्वेश्चन है, जहाँ पर हमारे पास दिया हुआ है एक्स स्क्वायर प्लस में एक्स माइनस टू और एक्स स्क्वायर माइनस में एक्स प्लस टू दिया हुआ है। तो हम लोग अगर इसको ए प्लस बी और ए माइनस बी के फॉर्मूला में बनाना चाहें तो कैसे बना सकते हैं। यहाँ से अगर मैं माइनस की साइन को कॉमन ले लूँ तो मेरा ये एक्स जो है वो तो माइनस में आ जाएगा और ये टू हो जाएगा। इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, देखो एक्स स्क्वायर प्लस में यहाँ पर ब्रैकेट में डाल देता हूँ मैं एक्स माइनस टू को, ताकि ये पूरा का पूरा मेरा एक टर्म हो जाए। ये मेरा ए है और ये मेरा बी है, ए प्लस बी है। इधर हमारे पास एक्स स्क्वायर, ठीक है, इसको बड़े ब्रैकेट में लिख देता हूँ, और इधर से हम लोग माइनस के साइन को अगर कॉमन ले लेते हैं तो ये मेरा एक्स हो जाएगा और ये माइनस में टू हो जाएगा, इस तरीके से हो जाएगा, क्योंकि माइनस और प्लस हमारा माइनस होता है और माइनस और माइनस प्लस होता है। तो अब ये मेरा बन गया ए स्क्वायर, है ना, ए स्क्वायर छोड़ दो, ये मेरा ए प्लस में बी और ए यहाँ पर भी सेम टू सेम है तो दोनों ए पढ़ाएंगे, यहाँ भी एक्स माइनस टू है, यहाँ भी एक्स माइनस टू है, बस इसमें प्लस की साइन है, यहाँ पर माइनस की साइन है। तो ए प्लस बी और ए माइनस बी का फॉर्मूला हमने यहाँ पर बना दिया। तो फॉर्मूला में पुट कर दो, जो कि हमारा होता है ए का स्क्वायर, तो हम लोग जो एक्स का स्क्वायर है उसका पूरा का पूरा स्क्वायर कर देंगे, ए का स्क्वायर हो गया, माइनस में बी का स्क्वायर, तो बी के बदले में हमारे पास एक्स माइनस टू है तो एक्स माइनस टू का स्क्वायर कर दो, तो ये तो हमारा सिंपली फोर हो जाएगा पावर में। इधर हमारे पास ये सॉल्व होकर के ए माइनस बी का होल स्क्वायर बन रहा है तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर प्लस में बी का स्क्वायर, तो टू का स्क्वायर फोर होता है, फिर माइनस में टू ए बी होता है ना, तो मैं इसको सॉल्व ही कर लेता हूँ, टू का ए के साथ मल्टीप्लाई और बी के साथ मल्टीप्लाई, तो माइनस टू ए बी हो गया। तो ये बन जाएगा हमारा एक्स के पावर में फोर, यहाँ पर अगर आप ब्रैकेट खोल दो तो माइनस प्लस माइनस में एक्स स्क्वायर, फिर माइनस प्लस माइनस में फोर, और यहाँ पर भी माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, टू टू जा फोर और ये एक्स उतर जाएगा। तो ये इसका फाइनल आंसर हो गया। इस तरीके से आपको इसको सॉल्व करना है। सो ये हमारा थर्ड क्वेश्चन है, आइए इसे भी सॉल्व करें। सबसे पहले देखो यहाँ x का क्यूब है, थ्री एक्स स्क्वायर और x है, यहाँ एक्स स्क्वायर है, थ्री एक्स और वन है, तो यानी कि यहाँ पर एक ज़्यादा है ना, यहाँ पर स्क्वायर है, यहाँ पर क्यूब है, तो हम लोग यहाँ से एक माइनस करेंगे, यानी एक को कॉमन ले लेंगे। एक एक्स को अगर मैं यहाँ से बाहर निकाल दूँ तो ये भी मेरा एक्स स्क्वायर माइनस में मेरा थ्री एक्स स्क्वायर और यहाँ पे माइनस में वन हो जाएगा। इतना समझ में आया? हमने क्या किया, इन तीनों में से एक्स को कॉमन ले लिया, इधर कुछ नहीं करना, इधर एक्स स्क्वायर माइनस में थ्री एक्स प्लस में वन कर दो। अब अगर आप ध्यान दोगे ना तो पहले हम लोग क्या करते थे, इसको ए मानते थे, फिर ये दोनों टर्म को बी बनाते थे, लेकिन यहाँ पर ये बन ही नहीं रहा है। मैं यहाँ पर बहुत कोशिश किया, दिमाग लगाया, लेकिन ये नहीं बन रहा है। क्यों नहीं बन रहा है? क्योंकि इसको बनाना ही नहीं है हमको। हमको अच्छा, एक सेकंड ना, यहाँ पर हमने दो में से एक एक्स बाहर ले लिया तो ये मेरा केवल थ्री एक्स रहेगा ना, थ्री एक्स स्क्वायर नहीं रहेगा हमारे पास। अब देखो ध्यान से देखोगे ना तो ये यहाँ से यहाँ तक पूरा मेरा ए है, माइनस में वन है, तो इसको माइनस बी मान लो। यहाँ से यहाँ तक मेरा सेम टू सेम देखो ये जो था वही यहाँ पर भी है, तो इसको पूरा का पूरा मेरा ए मान लो और प्लस में बी हो गया। अगर इसको मैं अच्छे से लिख करके आपको दिखाऊं तो इसको ऐसे आप लिख सकते हो कि यहाँ पर मेरा एक्स स्क्वायर माइनस में थ्री एक्स, ये एक टर्म है, माइनस बी, ये ए हो गया, उसमें से माइनस बी कर दे रहे हैं। उसी तरीके से इधर भी हम लोग के पास एक्स स्क्वायर माइनस में थ्री एक्स एक टर्म है <clears throat> और प्लस में बी है, यानी कि प्लस में वन है। तो अब ये मेरा ए हो गया और ये वाला मेरा पार्ट बी हो गया। अब हम लोग को इसको सॉल्व करना है, तो मेरा फॉर्मूला वही लग जाएगा A minus B A plus B, यानी कि ए का स्क्वायर। तो ए का स्क्वायर के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर सबसे पहले x का स्क्वायर माइनस थ्री एक्स, इन सभी का होल स्क्वायर करना पड़ेगा। तो ये मेरा अभी ये दोनों का ए का स्क्वायर हुआ है। उसके बाद अब बी का स्क्वायर करना है तो वन का स्क्वायर करना पड़ेगा इस तरीके से। तो ये हो जाएगा हमारा एक्स। अब यहाँ पर हमारे ए माइनस बी का होल स्क्वायर फॉर्मूला लगेगा, जो कि होता है ए का स्क्वायर। तो ए के बदले में पहले से एक्स का स्क्वायर है उसका स्क्वायर करो, फिर प्लस में बी का स्क्वायर होता है तो बी के जगह में थ्री एक्स है तो थ्री एक्स का स्क्वायर करो, फिर माइनस में टू ए बी होता है तो माइनस टू मल्टीप्लाई एक्स का स्क्वायर और मल्टीप्लाई थ्री एक्स, तो टू ए बी हो गया। उसके बाद माइनस में जो वन है, वन का स्क्वायर तो वन ही हो जाएगा ना, तो उसको वन ही लिख दो। तो ये हो जाएगा हमारा एक्स, ब्रैकेट में एक्स के पावर में फोर आ गया, प्लस में थ्री एक्स का स्क्वायर हो जाएगा ये, उसके बाद माइनस में टू थ्री या सिक्स हो गया और एक्स के पावर में टू है और यहाँ पर वन है तो एक्स के पावर में थ्री हो जाएगा। उसके बाद हमारे पास माइनस में वन, उसको एज इट इज़ उतार दो। अब सभी का मल्टीप्लाई कर दो, तो यहाँ पर हमारे पास एक्स का इससे मल्टीप्लाई होगा, तो यहाँ पर एक्स के पावर में वन है, यहाँ पर फोर है, तो एक्स के पावर में फाइव आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद थ्री वाले को पहले लिखता हूँ मैं, क्योंकि हम लोग जानते हैं अरेंज करना ही पड़ेगा बाद में, या फिर चलो सॉल्व कर लेते हैं पहले। थ्री एक्स स्क्वायर और यहाँ पर वन है, तो ये हो जाएगा हमारा थ्री एक्स का एक सेकेंड ना, थ्री कहाँ से आया यार, थ्री का भी तो स्क्वायर था ना, तो ये नाइन हो जाएगा ना, और थ्री का स्क्वायर नाइन और फिर एक्स स्क्वायर, तो ये बन जाएगा हमारा नाइन एक्स के पावर में टू और वन थ्री। उसके बाद फिर माइनस में ये हो गया हमारे पास सिक्स एक्स के पावर में थ्री और ये वन मिल करके हो जाएगा फोर, तो एक्स के पावर में फोर कर दो और फिर एक्स का वन से मल्टीप्लाई होकर करके माइनस का एक्स आ जाएगा। अब इसको आप अरेंज करके भी लिख सकते हो, पिछले वाले क्वेश्चन भी मैंने यहाँ पर अरेंज नहीं किया था, एक्स को आप लोग पहले लिख लेना, यहाँ पर पहले ले आना और फिर नंबर को लास्ट में लिख देना। जैसे यहाँ पर कर रहा हूँ, एक्स के पावर में फाइव को पहले लिखोगे, फिर माइनस में सिक्स एक्स से फोर को बाद में लिखोगे, प्लस में नाइन एक्स का क्यूब को उसके बाद, और फिर माइनस में एक्स लिखोगे। अगर आप इतना भी लिख के छोड़ देते हो एग्जाम में तो उसमें आपका नंबर कट नहीं होगा, लेकिन फाइनल आंसर इस तरीके से ही लिखा जाता है, उसको अरेंज करना बोलते हैं। तो ये थर्ड पार्ट हो गया। चलिए आगे सॉल्व करते हैं। तो जो हमारा फोर्थ क्वेश्चन है ये भी सिमिलर है। यहाँ पर आप लोग देखो टू एक्स के पावर में फोर माइनस में फोर एक्स स्क्वायर है, यहाँ भी टू एक्स के पावर में फोर माइनस में फोर एक्स स्क्वायर है। तो यहाँ से यहाँ तक आप लोग एक टर्म बना लो, ठीक है। इसको ऐसे ब्रैकेट में आप चाहो तो ऐसे क्लोज भी कर सकते हो या बड़ा ब्रैकेट लगा सकते हो, ठीक है। और उसी तरीके से यहाँ भी हमारे पास इसको आप लोग ब्रैकेट में क्लोज कर दो और इधर बड़ा ब्रैकेट लगा दो ये वाला। तो इससे होगा क्या कि आपको साफ साफ दिखेगा कि ये वाला जो मेरा पूरा पार्ट है ये ए है, प्लस में वन है और यहाँ माइनस में वन है, तो ए प्लस बी और ए माइनस बी हो गया। तो फिर से हम लोग फॉर्मूला लगा देंगे, ए का स्क्वायर यानी कि हमारे पास टू एक्स के पावर में फोर माइनस में फोर एक्स जो है यानी फोर एक्स स्क्वायर ये ए है तो इसका स्क्वायर कर देंगे, माइनस में बी का स्क्वायर तो वन का स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ पर अब इसको आप सॉल्व करो तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर है तो वो होता है ए का स्क्वायर, तो ए के बदले में जो है उसको लिखो, उसका स्क्वायर बना दो, प्लस बी का स्क्वायर तो बी के बदले में जो है उसका स्क्वायर बना दो, फिर माइनस में टू ए बी तो टू इंटू टू एक्स के पावर में फोर और मल्टीप्लाई फोर एक्स का स्क्वायर तो माइनस टू ए बी हो गया। उसके बाद लास्ट में जो माइनस वन का स्क्वायर है उसको वन बना दो, डायरेक्ट वन का स्क्वायर वन होता है। तो अब यहाँ पर टू का स्क्वायर तो फोर हो जाएगा, यहाँ पर हमारे पास फोर टू जाए हो जाएगा एट, तो एक्स के पावर में आ जाएगा एट। ध्यान रखना कि इस तरीके से रहता है, ये वाला फॉर्मूला लग रहा है यहाँ पर, ए के पावर में अगर एम है और पूरे के पावर में एन है तो ए के पावर में एम इंटू एन हो जाता है। ये वाला फॉर्मूला हमको यहाँ पर अप्लाई करना है, ठीक है। तो फोर टू जा एट हो जाएगा। उस तरीके से यहाँ पर फोर का स्क्वायर सिक्सटीन हो जाएगा और यहाँ पर टू टू जा फोर हो जाएगा एक्स के पावर में। यहाँ पर हमारे पास फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन हो गया, तो माइनस में मैं सिक्सटीन पहले लिख लेता हूँ। उसके बाद हमारे पास एक्स के पावर में फोर है और टू है, तो ए के पावर देखो यहाँ पर जब कभी भी ये फॉर्मूला लग रहा है, ए के पावर में एम हो और मल्टीप्लाई ए के पावर में एन हो तो आपस में दोनों को ऐड किया जाता है, एम प्लस एन किया जाता है, ठीक है। जब ब्रैकेट में इस तरीके से हो तो मल्टीप्लाई करना है, और अगर बीच में मल्टीप्लाई की साइन हो तो पावर को ऐड करते हैं, बीच में डिवाइड की साइन हो तो पावर को सब्ट्रैक्ट करते हैं। ये सब मैंने आपको क्लास सेवन एट में सिखाया है। तो एक्स के पावर में ये हमारे पास फोर और टू सिक्स हो जाएगा, माइनस में वन, यही इसका फाइनल आंसर हो गया, क्योंकि इसके आगे तो ये बनेगा नहीं। बाकी आप लोग इसको अरेंज करके लिख सकते हो, पहले सिक्सटीन वाले को पहले लिख लेना, फोर वाले को यानी जो पावर में सिक्स उसको पहले लिख लेना, फोर वाले को बाद में लिख लेना एग्जाम में। तो इस तरीके से हमारा फोर्थ क्वेश्चन कंप्लीट। चलिए अब जो लास्ट क्वेश्चन बचा है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, उसे भी हम लोग सॉल्व करते हैं इसी वीडियो में। तो फोर्टीन वाले क्वेश्चन में हमको प्रूव करने के लिए बोल रहा है कि A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A is always non negative for all values of A B and C. यानी यहाँ पर अगर जिसका हम लोग अगर सॉल्व करेंगे तो ये कभी भी निगेटिव नहीं होगा, चाहे ए बी और सी का कोई भी वैल्यू रख लो, आप लोग का ये जो आंसर आएगा वो हमेशा पॉजिटिव आएगा। अपने को ऐसा शो करना है, तो अब इसको शो करने के लिए क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा इसको हम लोग को सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। आइए समझाता हूँ कैसे करेंगे।
तो देखो ये हमें एक टर्म दिया हुआ है पूरा का पूरा इक्वेशन बना करके। सबसे पहले अब यहाँ पर अगर इसको हम लोग सॉल्व करना चाहें तो कोई फॉर्मूला लग रहा है क्या? तो कोई भी फॉर्मूला यहाँ पर नहीं लग रहा है। फॉर्मूला लगाने के लिए हम लोग को इसमें तिगड़म लगाना पड़ेगा, कुछ जैसे हम लोग कंस्ट्रक्शन करते हैं ना वैसे यहाँ पर भी कुछ प्लस माइनस करना पड़ेगा। क्या प्लस माइनस करेंगे वो समझो। मान लो जैसे कि मेरे पास दिया हुआ है ए लिखा हुआ है, फॉर एग्जाम्पल लेता हूँ मैं ए लिखा हुआ है, तो अगर मैं ए का ऊपर में टू से मल्टीप्लाई कर दूँ और नीचे में टू से डिवाइड कर दूँ तो इससे कोई इसका आंसर में चेंज होगा क्या? कुछ चेंज नहीं होगा, क्योंकि टू से तो टू कैंसिल हो जाएगा और मेरा ए ही बचेगा। तो ए को मैं इस तरीके से लिख सकता हूँ, यानी कि ए को मैं two A divide by two ऐसे लिख सकता हूँ। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, इन सभी का टू से मल्टीप्लाई कर दूंगा। तो इसको मैं ऐसे लिखूंगा टू ए का स्क्वायर प्लस में टू बी का स्क्वायर प्लस में टू सी का स्क्वायर माइनस में टू ए बी माइनस में टू बी सी माइनस में टू सी ए हो गया। और सभी में मैंने टू का मल्टीप्लाई किया है तो सब में मेरे को टू का डिवाइड भी करना पड़ेगा, तो डिवाइड बाई टू इस तरीके से भी लिख दो, क्योंकि हम लोग जानते हैं जब डिवाइड में टू रहेगा तो ये इससे भी डिवाइड होगा, इससे भी डिवाइड होगा, इससे भी, सब के लिए डिवाइड हो जाएगा ये, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग इसको एक ही बार में डायरेक्ट ऐसे लिख सकते हैं। अब ऐसे लिखने से फ़ायदा क्या हुआ भैया? ऐसे लिखने से फ़ायदा ये हुआ कि अब ये मेरा two A B two B C two C A इस टाइप से देख करके आपको लग रहा है कि अब कुछ फॉर्मूला बनेगा ना, तो बिल्कुल यहाँ पर आप फॉर्मूला बनाएंगे। हम लोग यहाँ पर से टू ए का स्क्वायर है तो टू ए स्क्वायर को हम लोग क्या लिख सकते हैं, टू ए स्क्वायर को हम लोग ए स्क्वायर प्लस में ए स्क्वायर दो बार कर सकते हैं, तो A square A square two A square हो जाएगा। तो हम लोग यहाँ पर इसको पहले ए स्क्वायर लिखेंगे, ए स्क्वायर। उसी तरीके से यहाँ पर इसमें से एक बी लिख लेते हैं तो एक बी का स्क्वायर हो जाएगा और माइनस में टू ए बी ले लेते हैं इकट्ठा, यानी कि हम थोड़ा सा आगे पीछे कर रहे हैं। क्यों ऐसे कर रहे हैं? ताकि हमारा ये एक फॉर्मूला बन जाए। तो इसको अब आप लोग ब्रैकेट में क्लोज कर दो, तो A square plus B square minus two A B हो गया। अब इधर हमारे पास क्या है, टू बी सी है ना, तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, बी स्क्वायर। देखो बी स्क्वायर का मैंने एक बी स्क्वायर तो ले लिया है, लेकिन हमारे पास दो था तो एक हम लोग और ले सकते हैं बी स्क्वायर। उसी तरीके से सी स्क्वायर भी दो है तो उसमें से एक सी स्क्वायर ले लो, तो B square plus C square और माइनस में ये टू बी सी को उतार दो। उसके बाद अब यहाँ पर सी ए वाला है तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर सी ए है तो पहले सी वाले को लिखेंगे, एक सी का स्क्वायर प्लस में ए का स्क्वायर लिख लेते हैं, जो कि हमारे पास एक बचा हुआ था, एक हमने यूज़ कर लिया था, एक बचा था, तो ये C square plus A square और माइनस में टू सी ए हो जाएगा इस तरीके से। और सभी के डिवाइड बाय में देखो टू है ना, तो आप बार बार अगर ऐसे नहीं लिखना चाहते हो, टू डिवाइड में इतना बड़ा सा लाइन नहीं बनाना चाहते हो, तो आप लोग इसका मल्टीप्लाई वन बाई टू ऐसे भी लिख सकते हो, क्योंकि हम जानते हैं इस तरीके से लिखने से अच्छा है, यानी कि इसको आप लोग two A divide by two भी लिख सकते हो, या फिर two A multiply one by two ऐसे भी लिखा जा सकता है। इसमें भी टू से टू कैंसिल हो जाएगा और ए का वन से मल्टीप्लाई होकर के ए आ जाएगा। तो बहुत सारे तरीके होते हैं लिखने के, आपको जो ईजी लगे वैसा तरीके से आप लिख सकते हो। तो हम लोग यहाँ पर आते हैं मेन, ये हमारे पास A square plus B square minus two A B है, तो ये क्या बन जाएगा, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, क्योंकि माइनस वाला साइन है ना, यानी ए माइनस बी का होल स्क्वायर बनेगा। उसी तरीके से यहाँ पर हमारे पास बी माइनस सी का होल स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ पर हमारे पास सी माइनस ए का होल स्क्वायर हो जाएगा, पूरे के डिवाइड बाई में हमारा टू हो जाएगा इस तरीके से।
अब यहाँ पर हम लोग देखें तो ये जो हमारा टर्म आया है, यहाँ पर हमारे पास स्क्वायर आ रहा है ना, ए माइनस बी का भी होल स्क्वायर आ रहा है, बी माइनस सी का भी होल स्क्वायर आ रहा है, सी माइनस ए का भी, सॉरी यहाँ पर गलती से लिखा गया, होल स्क्वायर आ रहा है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये पूरे के पूरे जो टर्म्स होंगे वो मेरे ग्रेटर होंगे जीरो से। अब बोलोगे सर ये कैसे आपको पता चला कि ग्रेटर होंगे जीरो से, छोटे भी तो हो सकते हैं, निगेटिव भी तो हो सकते हैं। तो ऐसा नहीं है बच्चा, मैंने आपको क्लास सिक्स सेवन में क्या एक बेसिक सिखाया था, याद है आपको? मैंने एक चीज़ आपको सिखाया था कि कभी भी किसी भी नंबर का अगर स्क्वायर हो, पावर में अगर इवन नंबर हो, तो उसका आंसर भी हमेशा क्या आता है हमारे पास, एक पॉजिटिव नंबर आता है। जैसे टू का स्क्वायर होगा ना तो टू मल्टीप्लाई टू फोर हो जाएगा। उसी तरीके से अगर माइनस टू का भी स्क्वायर होगा तो भी वो minus two multiply minus two होकर के प्लस का ही फोर आएगा। पावर में अगर इवन नंबर रहता है ना तो आंसर हमेशा हमारा पॉजिटिव में आता है, और जितने भी पॉजिटिव नंबर है वो क्या है, जीरो से ग्रेटर है, इसीलिए ये सारे जो नंबर होंगे वो जीरो से ग्रेटर हो जाएंगे, क्योंकि पावर में हमारे पास इवन नंबर है, स्क्वायर नंबर है, तो इसीलिए इन सभी का आंसर जो होगा वो पॉजिटिव ही होगा, चाहे बीच में माइनस की साइन लगे रहे या कुछ लगे रहे, उससे मतलब नहीं है। पूरे का स्क्वायर यहाँ पर है तो इसका मतलब इन सभी का आंसर पॉजिटिव होगा, और पॉजिटिव नंबर को टू से डिवाइड दोगे तो पॉजिटिव ही आएगा, और पॉजिटिव जो होगा वो हमेशा जीरो से क्या होता है, ग्रेटर होता है। जैसे हम लोग अगर नंबर लाइन बनाऊँ, मैं बेसिक एकदम सिखाऊँ आपको क्लास सिक्स वाला चीज़, तो बीच में जीरो आता था, राइट में वन टू थ्री इस तरीके से आता था, लेफ्ट में माइनस वन माइनस टू आता था। तो जीरो के राइट में जो भी नंबर है वो क्या है, जीरो से ग्रेटर होते हैं ना, तो पॉजिटिव वाले हमेशा जीरो से ग्रेटर होते हैं। तो यहाँ पर आप लोग फिर स्टेटमेंट बना करके लिख दोगे कि सो इसीलिए है ना ऑलवेज नॉन, इसमें क्या बोला था, prove that A square B square is always non negative for all values of A B C. तो बस आप लोग को यहाँ पर बस यही लिख देना है। देखो मैं लिख नहीं रहा हूँ, टाइम पास नहीं करता हूँ आपका ज़्यादा, बस इसी को आपको उतार देना है कि so it is proved that A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A is always negative for all the value of A B and C. पूरा यही स्टेटमेंट उतार दोगे, बस यहाँ पर प्रूव दैट को हटा दोगे, सो करके लिख दोगे, इसके बदले में सो लिख देना जो मैंने यहाँ पर लिखा है। बाकी पूरा का पूरा सेम टू सेम स्टेटमेंट उतार देना कि हमारा ए बी और सी के लिए हमेशा ये नॉन निगेटिव ही होगा। नॉन निगेटिव मतलब जीरो नहीं होगा, यानी कि माइनस नहीं होगा। नॉन निगेटिव का मतलब क्या होता है, नॉन निगेटिव मतलब कि वो जीरो से छोटा, जीरो से छोटा होगा तभी तो नॉन हमारा निगेटिव होगा ना। तो नॉन निगेटिव का मतलब कि वो हमेशा हमारा जीरो से बड़ा ही होगा। समझ में आ रहा है मैं क्या कहना चाहता हूँ? इसमें हमको ये नहीं बोला है कि आप ये प्रूव करो कि ये हमारा जीरो से ग्रेटर होगा। हमने जीरो से ग्रेटर इसलिए प्रूव किया क्योंकि हमसे बोला गया था कि इनका जो वैल्यू है वो नॉन निगेटिव है, और नॉन निगेटिव क्या होता है, नॉन निगेटिव होता है जीरो से बड़ा नंबर, इसीलिए हमने इसको जीरो से बड़ा प्रूव कर दिया। तो अगर जीरो से बड़ा प्रूव कर दिया तो ये ऑटोमेटिकली हमारा नॉन निगेटिव प्रूफ हो गया। तो आई होप ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। यहाँ पर हमारा एक्सरसाइज 4.1 कंप्लीट होता है। इसके नोट्स आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। वीडियो पसंद आया हो तो भी लाइक कर देना, शेयर कर देना, पसंद ना आया हो तो भी थोड़ा सा कर देना यार, मोटिवेशन मिलता है। मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, यहाँ पर जो आगे के क्वेश्चन हैं उन्हें भी हम लोग इसी तरीके से बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ सॉल्व करेंगे। Thank you for watching.